जय हिंद। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे एक नए टॉपिक की, the borderless world. क्या कंसेप्ट है the borderless world का? ये टॉपिक बहुत ही पॉपुलर और बहुत डोमिनेटिंग है। ये टॉपिक अक्सर आपको philosophy, political science, sociology, economics, यहाँ तक कि करंट के इवेंट में जब भी आप लिबरलिज्म, Neo-Liberalism की बात करेंगे तो वहाँ पे the borderless world का कंसेप्ट आता है। जब भी हम फ्री मार्केट की बात करेंगे तो ये कंसेप्ट आता है। तो और विलंब ना करते हुए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। Man is born free and everywhere he is in chains. Rousseau की ये लाइन बहुत पॉपुलर है। कहते हैं इंसान आज़ाद पैदा होता है बिना किसी बंधनों के, लेकिन ये जो सोसाइटी है, ये जो स्टेट है, ये जो गवर्नमेंट है, ये जो, अ, सोसाइटल सिस्टम्स हैं, ये एक ऐसा सिस्टम क्रिएट कर देते हैं जिसकी वजह से इंसान अपने आप को बंधा हुआ महसूस करता है। तो उसी तरह जब हम बात करते हैं the borderless world की, तो Borderless World इन एक्चुअल है क्या? जैसे नाम से लग रहा है ना, Borderless World, एक ऐसी दुनिया जहाँ बॉर्डर ना हो, एक ऐसी दुनिया, एक ऐसा समाज, एक ऐसा विश्व जहाँ पे बॉर्डर ना हो। प्रैक्टिकल लाइफ में ये थोड़ा मुश्किल लगता है क्योंकि हर देश की एक सीमा होती है, सरहद होती है, कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, बाउंड्रीज होती हैं, बॉर्डर्स होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये कंसेप्ट है और ये कहीं ना कहीं एग्जिस्ट भी करता है। एक्चुअल में the Borderless World एक किताब है जो Kenichi Ohmae ने लिखी थी 1990 के दशक में। जी हाँ, Borderless World, the Borderless World is a book written by an eminent scholar Kenichi Ohmae during 1990s। 1990 का जो दशक था वो बहुत ही पॉपुलर टाइम पीरियड था। क्यों? ये वो समय था जब सोवियत रूस यानी यूएसएसआर स्प्लिट हो चुका था, दुनिया में लिबरलिज्म तेजी से बढ़ रहा था और नियो लिबरल की तरफ शिफ्ट भी हो रहा था, और इंडिया में यानी कि भारत में भी एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और Globalisation दस्तक दे रहा था या दे चुका था, आप ये कह सकते हैं। देखिए, the Borderless World को समझने के लिए दो तीन चीज़ें आपको समझना या जानना बहुत ज़रूरी और आपको आनी चाहिए। पहला, कैपिटलिज्म क्या है, पूंजीवाद क्या है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या है, और लिबरलिज्म और लासे फेयरे क्या है, और कैसे Neo-Liberalism आगे चल के पॉपुलर हुआ लिबरलिज्म के कंसेप्ट के आगे, यानी उदारवाद के आगे जब नव उदारवाद आया तो क्यों वो आया, नव उदारवाद की Neo-Liberalism की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो the Borderless World, Kenichi Ohmae इस कंसेप्ट को जो एक्सप्लेन करते हैं, जब उसको इलेबरेट करते हैं, बेसिकली किसी भी कंसेप्ट का जो इम्पैक्ट होता है वो सोशल लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे और कल्चरल और साइकोलॉजिकल लेवल पे पड़ता है। तो Borderless World का इम्पैक्ट भी सोशल, पॉलिटिकल, कल्चरल, इकोनॉमिकल और साइकोलॉजिकल लेवल पे पड़ता है और पड़ भी रहा है। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसी दुनिया जहाँ पे बॉर्डर्स ना हो। What the borderless world means. अब देखिए, बॉर्डर तो जैसे इंडिया पाकिस्तान, जैसे India, Pakistan, Russia, Ukraine, America, Mexico, ये सब बॉर्डर्स हैं। अब सोचिए अगर एक ऐसा समाज हो जाए, एक ऐसी दुनिया हो जाए जहाँ कोई भी आदमी कहीं भी फ्रीली आ जा सकता है बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के, बिना किसी कास्टिज्म के, बिना किसी रेसिज्म के, बिना किसी जियोपॉलिटिकल बाउंडेशन के कि नहीं तुम उस देश के हो, तुम उस रेस के हो, तुम उस नस्ल के हो, तुम अमीर हो, तुम गरीब हो, नहीं, ऐसा कुछ भी ना हो। जहाँ फ्री फ्लो ऑफ, अगर एक आम भाषा में या दो लाइन में कहें what the borderless world means या what the borderless world is, तो आप कह सकते हैं the borderless world is an ideology which promotes the free flow of ideas, thoughts, cultures, economy and which promotes the trade across the world without any restriction and the free flow of humanistic ideas, values and their beliefs. तो ये है Borderless World. तो जैसे आपको एक देश से दूसरे देश जाना है तो ये कब पॉसिबल, जब आप ग्लोबल सिटीजन का कंसेप्ट लाएँगे। ग्लोबल सिटीजन मतलब अभी जैसे आप बोलते हैं कि आप इंडिया के नागरिक हैं, तो भाई आपको कहीं और जाना है तो आपको वीज़ा चाहिए, पासपोर्ट चाहिए, परमिशन चाहिए। फ़र्ज़ करिए अगर एक ग्लोबल सिटीजन का कंसेप्ट आ जाए जहां कोई भी आदमी कहीं भी जा सकता है, किसी भी कल्चर को फॉलो कर सकता है, कुछ भी खा सकता है, कुछ भी पहन सकता है, कहीं भी जॉब कर सकता है, कहीं भी बिजनेस लगा सकता है, बिना किसी हार्ड कोर रेस्ट्रिक्शंस के। देखिए थोड़ा बहुत रेस्ट्रिक्शंस, रूल्स एंड रेगुलेशंस तो होगा ही, लेकिन ये, ये बात कहते हैं कि ये नहीं कि कस्टम ड्यूटी दे रहे हो, इंपोर्ट ड्यूटी दे रहे हो, आपको ये टैक्स देना है, आपको वो गाइडलाइन फुलफिल करनी नहीं, इन सबको नकारता है the Borderless World. ज़रूरत से ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस और over burdened rules and regulations को रिजेक्ट करता है the Borderless World. Social level पे भी, पॉलिटिकल लेवल पे भी। अब जैसे अक्सर देखिए अमेरिका और मैक्सिको में एक तनातनी रहती है। अमेरिका ये कहता है कि मैक्सिको के ज़्यादातर लोग चोरी छुपे इलीगल तरीके से अमेरिका में आ रहे हैं। या जैसे आजकल रेफ्यूजियों की बहुत समस्या हो रही है, भाई रेफ्यूजियों को कौन रखे, जैसे अभी इराक में और सीरिया में जो सिचुएशंस हुई तो उसके बाद रेफ्यूजी क्राइसिस बढ़े, रोहिंग्या का इशू आप सब जानते ही हैं। तो जब हम Borderless World की बात करेंगे तो यहाँ पे एक समस्या ये भी पैदा होगी, फिर ये लोग किसी भी देश में जाके रह पाएंगे, कहीं भी रह सकते हैं, कहीं भी जॉब कर सकते हैं, लेकिन ये एक प्रॉब्लम क्रिएट होगी क्योंकि रिसोर्सेज आपके पास लिमिटेड हैं, संसाधन आपके पास सीमित है। आज के सन 2023 में अगर हम सीरियन रेफ्यूजीज़ की बात करें, अफगान रेफ्यूजीज़ यानी अफगानिस्तान में जब तालिबान आए उसके बाद जो वहाँ के रेफ्यूजीज़, अगर हम उनकी बात करें, या हम रोहिंग्या के रेफ्यूजीज़ की बात करें, तो ऑलरेडी ग्लोबल लेवल पे ह्यूमन क्राइसिस है। कैसे सबको रोजगार दें, एम्प्लॉयमेंट दें, और अगर ऊपर से हम Borderless World की अवधारणा को पॉपुलराइज करेंगे या प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई करेंगे, तब तो कोई भी फ्रीली कहीं जा सकता है, आ सकता है, वहाँ का नागरिक बन जाएगा, आराम से रहेगा। तो Borderless World अगर हम प्रैक्टिकल लेवल पे देखें तो बॉर्डर्स को हटाना, सोशल रेस्ट्रिक्शंस को हटाना, तो कहीं ना कहीं इंडिविजुअल आइडेंटिटी, किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का जो कल्चर है, उसकी जो आइडेंटिटी है, फिर उस पर सवालिया निशान उठ जाएगा। क्यों? जब लोग फ्रीली आएंगे, जाएंगे, एक दूसरे से इंटरैक्ट करेंगे, मिलेंगे, तो कहीं ना कहीं उनका जो अपना कल्चर है वो इम्पैक्ट होगा।
और कहीं ना कहीं जो उनकी अपनी आइडेंटिटी है उस पर भी इम्पैक्ट होगा। फिर सवाल ये उठेगा फिर how we can acknowledge our own culture, our own belief system. Psychological level पे भी और पॉलिटिकल लेवल पे भी ये इश्यूज क्रिएट करेगा। हाँ, ये बात को ज़रूर फ़ायदा पहुंचाएगा जब हम Neo-Liberalism की बात करेंगे, जहां हम कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करेंगे और ट्रेड, कॉमर्स और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से सोसाइटी के निचले तबके को बहुत फ़ायदा होगा। तो अगर हम Neo-Liberalism को साथ में लेके चलें, Globalisation को साथ में लेके चलें और थोड़ा सा इस कंसेप्ट को इस तरीके से देखें जहां इकॉनमी का, आइडियाज़ का फ्री फ्लो हो, लेकिन वहाँ पे बॉर्डर्स ना हो कि नहीं अपने विचार, अपने थॉट प्रोसेस, इसको रखने के लिए आपको रेस्ट्रिक्ट किया जाए। तो उम्मीद है आपको the Borderless World का कंसेप्ट समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।